देखो हमारे टॉपिक का नाम क्या है, presumption as to negotiable instrument. देखो यहाँ पे वर्ड क्या यूज किया है, presumptions as to negotiable instruments. Means ये बात बोला है कि अगर कुछ चीजें हैं, देखो negotiable instrument होने के लिए, यानी कि कब कोई बोल सकता है कि ये जो डॉक्यूमेंट है ये negotiable instrument है, तो उसके लिए कुछ बातों का होना जरूरी है। जब तक वो बातें नहीं होती हैं तब तक तुम नहीं कह सकते हो कि ये negotiable instrument है। लेकिन अगर वो बातें क्लियरली मेंशन नहीं है, ठीक है, या बोली नहीं गई है, तो उसको प्रिज्यूम कर लिया जाएगा, यानी एज्यूम कर लिया जाएगा। तो समझते हैं वो बातें कौन-कौन सी होती है। तो यहाँ पे लिखा है the negotiable instruments act lays down certain rules of evidence and estoppel regarding negotiable instrument. It facilitates proof of claim arising upon them. ये एक तरह का प्रूफ हो जाता है। They are presumption as to negotiable instrument. और वही जो बातें हैं वो यहाँ पे presumption के तौर पे काम करती हैं। तो सेक्शन 118 में lays down rules of evidence and certain specific presumption and precludes certain pleas being raised in the particular circumstance regarding negotiable instrument. अब देखो यही बात को यहाँ पे आके लोग रोकते हैं, precludes का मतलब रोकने का है। See certain pleas being raised in the particular circumstance, ठीक है। तो यहाँ पे कुछ बातें हैं जो इन लोगों ने बताई हैं ताकि अगर फ्यूचर में कोई प्रॉब्लम होती है तो वो आके यहाँ पे तुम्हें सेव कर सके। तो यहाँ पे देखो क्या लिखा है, it is provided that in a suit upon a negotiable instruments unless the contrary is proved. देखो क्या लिखा है, अगर कोई केस हुआ है in a suit upon a negotiable instrument, ठीक है, negotiable instrument के लिए कुछ बात हुई आगे बढ़ी है, unless the contrary is proved, जब तक तुम दूसरी बात साबित नहीं करोगे, ठीक है, क्या बोला है, जब तक कोई दूसरा पॉइंट तुम साबित नहीं करोगे, the court can presume the following, तब ऐसे केसेस में जो है वो कोर्ट इन बातों को प्रिज्यूम कर लेगा। अब वो बातें देखो कौन कौन सी है, तो यहाँ पे वो बातें मेंशन है। तो स्टार्ट करते हैं वन बाय वन। सबसे पहला है कंसिडरेशन। ये क्या बोला है कि every negotiable instrument was made और ड्रॉन। देखो जो कोर्ट है वो क्या एज्यूम कर लेगा कि जितने भी negotiable instruments होते हैं या बनाए जाते हैं या ड्रॉ किए जाते हैं फॉर कंसिडरेशन, वो कैसे क्यों बनाए जाते हैं, क्योंकि कोई ना कोई कंसिडरेशन होता है, क्योंकि कोई पागल नहीं है जो किसी को ऐसे ही कोई डॉक्यूमेंट दे देगा। And that every such instrument when it has been accepted, जब ये एक्सेप्ट किया गया था, एक्सेप्टेड, इंडोर्स, नेगोशिएटेड और ट्रांसफर्ड और वाज एक्सेप्टेड, इंडोर्स और नेगोशिएटेड और ट्रांसफर्ड फॉर कंसिडरेशन, यानी किया गया है या किया गया था, ऐसे जो भी बातें होती हैं वो कभी मतलब वो जो बातें हैं वो तभी होंगी जब वहां पे कंसिडरेशन होगा, तब वो ये बात अपने आप एज्यूम कर लेगा। और अगर तुम्हें इसी बात को साबित करना होगा कि अगर कंसिडरेशन नहीं था, तुम्हें उस बात को प्रूफ करना पड़ेगा कि भाई कंसिडरेशन नहीं था। और इसीलिए बोला है कि अगर ये बातें नहीं होती है तो वो अपने आप एज्यूम कर लेगा। और दूसरी बात, अगर तुम साबित नहीं कर पाते हो, जैसे होता है ना कि अगर कोई बेगुनाह है तो उसकी बेगुनाही साबित करनी पड़ती है, अगर तुम बेगुनाही साबित नहीं कर पाए तो वो गुनहगार माना जाता है, ठीक है। तो यही बात यहाँ पे बोला है कि तुम्हें साबित करना पड़ेगा भाई कंसिडरेशन नहीं था, नहीं तो कोर्ट तो एज्यूम कर लेगा भाई कंसिडरेशन था। इस तरह से होता है ये। उसके बाद आगे है नंबर सेकेंड है डेट। अब डेट में क्या है कि every negotiable instrument bearing a date was made drawn on such date. मतलब ऐसा है कि जो तारीख उसमें लिखी होती है वो एज्यूम कर लेंगे भाई इसी तारीख को ये बनाया गया था। उसके बाद नंबर तीन, जैसे देखो कभी-कभी होता है ना चेक में कि अगर तुमने देखा होगा तो कभी-कभी ऐसा होता है कि जो चेक लिख के देता है ना उसमें फ्यूचर डेट की चेक लिख के दे देता है। जैसे कि कभी-कभी ऐसा हुआ है, जैसे अभी मान लो कि जून में है, मान लो जून पंद्रह को तुमने किसी को चेक दिया था, लेकिन उसमें पंद्रह जून की तारीख ना लिख के पंद्रह जुलाई की तारीख लिखा है, तो कोर्ट क्या एज्यूम करेगा कि ये जो चेक है तुमने पंद्रह तारीख को ही दिया गया था, ठीक है, वो ऐसा समझ लेगा। उसके बाद नेक्स्ट है टाइम ऑफ एक्सेप्टेंस। अब इसमें देखो क्या लिखा, टाइम ऑफ एक्सेप्टेंस। तो इसमें यह है कि every accepted bill of exchange was accepted within a reasonable time. देखो ऐसा बोला है कि कोई भी जो डॉक्यूमेंट है, कोई भी हमारा negotiable instrument है, ऐसा एज्यूम किया जाएगा कि जो negotiable instrument है वो विद इन टाइम, यानी जो विद इन अ रीजनेबल टाइम है उस टाइम पर ही एक्सेप्ट किया गया था, after its date and before its maturity. अब वो जो टाइम की बात कर रहा है, जो रीजनेबल टाइम है वो कब होता है, तो याद रखना है कि जिस दिन लिखा गया है, ठीक है, आफ्टर इट डेट मतलब जिस दिन वो लिखा जाता है और बिफोर इट्स मैच्योरिटी, ठीक है, बिफोर इट्स मैच्योरिटी, उनके बीच का वो जो टाइम होता है वही होता है विद इन अ रीजनेबल टाइम। ये प्रिजम्पशन मान लिया जाता है। जैसे कि मान लो अगर कोई चेक जो है वो एक जून को लिखा गया है, ठीक है, कब लिखा गया है, एक जून को लिखा गया है, और उसकी जो फाइनल मैच्योरिटी डेट है मान लो वो एक अगस्त है, ठीक है, मैच्योरिटी डेट जो है वो एक अगस्त यानी वन एट है, तो इसके बीच की जो डेट्स है ना, इन्हीं के बीच की जो टाइम है उसी को बोल दिया जाएगा रीजनेबल टाइम। उसके बाद नेक्स्ट है number D, time of transfer. इसमें क्या बोला है, it is presumed that every transfer of a negotiable instrument was made before its maturity. मतलब ये है कि तुम जितने भी ट्रांसफर होते हैं, यानी जिस, जितने भी इंडोर्समेंट हो गया, जो भी ट्रांसफर होता है, ठीक है, वो ट्रांसफर जो है वो विद इन अ रीजनेबल टाइम हुआ। विद इन अ रीजनेबल मतलब यहाँ पे की बात हो रही है बिफोर इट्स मैच्योरिटी, ठीक है, जिसके पास भी ये डॉक्यूमेंट जाना चाहिए वो ऐसा मानेंगे कि भाई बिफोर मैच्योरिटी ही गया था। फिर नेक्स्ट है ऑर्डर ऑफ इंडोर्समेंट। अब यहाँ पे क्या बोला है, it is presumed that the endorsement appearing upon a negotiable instruments made sorry were made in the order in which they appear there on. अब देखो यहाँ पे बात ये बोल रहा है कि ऑर्डर ऑफ इंडोर्समेंट, मतलब ये ऐसा बोल रहा है कि जो नाम जैसे दिखते हैं उसके ऊपर, ठीक है, जिस ऑर्डर में नाम दिख रहे हैं वो उसी ऑर्डर में यहाँ पे इंडोर्स किया गया था, ऐसा एज्यूम करेगा। तो मैं यहाँ पे तुम्हें लिखता बताता हूँ कि ये ऑर्डर का मतलब यहाँ पे क्या है। जैसे मैंने कहा कि मिस्टर ए है, फिर मिस्टर बी है, ठीक है, मिस्टर ए ने मिस्टर बी को कोई negotiable instrument दिया, फिर मिस्टर बी ने मिस्टर सी को दिया, फिर मिस्टर सी ने मिस्टर डी को दिया, फिर मिस्टर डी ने मिस्टर ई को दिया। तो देखोगे अगर ध्यान से तो नाम देखो किस तरह से लिखा, पहले ए आया, फिर बी आया, फिर सी आया, फिर डी आया, फिर ई आया। तो यही ऑर्डर होगा इंडोर्समेंट का। तो ये ऐसा समझेंगे कि ए ने बी को दिया था, बी ने सी को दिया था, सी ने डी को दिया था और डी ने ई को दिया था। ये ऐसा एज्यूम कर लेंगे, यही इनका ऑर्डर हो जाएगा, ठीक है। ऐसा नहीं बोलेगा कोई कि भाई ए वाले ने आके ई को दिया था, नहीं, जिस तरह से नाम दिखेगा उसी तरह से ये ऑर्डर एज्यूम कर लेंगे। फिर नेक्स्ट है स्टैंप। अब स्टैंप में क्या लिखा है, it is presumed that that a lost promissory note, bill of exchange और चेक वाज ड्यूली स्टैम्प्ड। अगर मान लो कोई ऐसा सिचुएशन होता है कि कोई जो तुम्हारा negotiable instrument खो गया है, ऐसा कुछ हो गया है, तो ऐसा एज्यूम कर लेंगे कि वो ड्यूली स्टैम्प्ड था। ड्यूली स्टैम्प का मतलब जैसी रिक्वायरमेंट होती है उसके अकॉर्डिंग वो स्टैंपिंग करके दिया गया था, यानी प्रॉपर चीजें वहां पे थी। उसके बाद जो हमारा नेक्स्ट है, नेक्स्ट में देखो क्या लिखा है, तो यहाँ पे थोड़ा सा एक हो गया है टाइपिंग मिस्टेक कि ये ई के बाद यहाँ पे ये एफ होगा, ठीक है, ये ई के बाद क्या है, यहाँ पे एफ है, और ये रहा हमारा पॉइंट नंबर जी। अब इसमें जो बोला है कि holder presume to be holder in due course, तो देखो ये बात हम लोगों ने इसके पहले भी पढ़ा है कि जो होल्डर होता है उसी को प्रिज्यूम कर लिया जाता है होल्डर इन ड्यू कोर्स। तो every holder of negotiable instrument is presume to be holder in due course. तो याद होगा अगर हम लोगों ने तो प्रिविलेजेस जब पढ़ा था कि privileges of holder in due course, तो उसमें ये पॉइंट आया था कि every holder is presume to be holder in due course, यानी जितने भी होल्डर होंगे वो सभी क्या मान लिए जाते हैं, होल्डर इन ड्यू कोर्स मान लिए जाते हैं। मतलब ये है कि उसने ये तीन बातें कंप्लीट की होंगी। कौन सी तीन बातें, मतलब जो तीन कंडीशंस हैं कि कंसिडरेशन दिया होगा, बिफोर मैच्योरिटी उसके पास आया है और गुड फेथ में आया है, ये एज्यूम कर लिया जाएगा। मतलब अगर ये बातें हैं तो वो मान लिया जाएगा कि वो भी होल्डर इन ड्यू कोर्स है। उसके बाद नेक्स्ट है presumption on proof of protest, section 119 provides that. तो यहाँ पे देखो presumption on proof of protest, ठीक है, presumption on proof of protest में क्या है, in a suit upon an instrument which has been dishonoured. देखो अगर मान लो कोई negotiable instrument है, डिसऑनर्ड हो चुका है, the court shall on proof of protest presume that fact of dishonour unless and until such fact is disproved. देखो ऐसा बोला है कि जो तुमने प्रोटेस्ट का प्रूफ दिया है, तो सबसे पहले यहाँ पे मैं प्रोटेस्ट का मतलब क्लियर कर देता हूं। देखो दो वर्ड होता है, ठीक है, एक होता है नोटिंग, एक होता है प्रोटेस्ट।
दोनों का मतलब क्लियर करोगे तो ये पॉइंट अपने आप क्लियर हो जाएगा। देखो, अगर कोई negotiable instrument है, वो अगर डिसऑनर होता है, ठीक है, अगर कोई negotiable instrument है, अगर वो डिसऑनर हो जाता है, तो ऐसे केसेस में होता क्या है कि जो एक पर्सन होता है वो दूसरे पर्सन के ऊपर केस करता है। लेकिन देखो, केस करने का तरीका होता है, सारी चीजें लीगल होना चाहिए। तो तुम्हें क्या करना पड़ेगा, सबसे पहले जाके नोटिंग करवाना पड़ता है। जो नोटिंग ऑफिस, नोटरी ऑफिसर्स होते हैं, वहां पे जाके तुम्हें नोटिंग करवाना पड़ेगा। मतलब ये लिखवाना पड़ेगा कि कौन सी तारीख को जो हुआ डिसऑनर हुआ है, कब डिसऑनर हुआ है, ठीक है, अमाउंट कितना था, ओके, रीजन क्या है डिसऑनर होने का, ऐसा करके तुम्हें लिखवाना पड़ता है, ठीक है, वो होता है नोटिंग। अब उसके बाद जब ये सारी चीजें हो जाती हैं तो वो तुम्हें एक सर्टिफिकेट बना के देगा, ठीक है। जब ये सारी चीजें हो जाएंगी तो वो तुम्हें क्या करेगा, एक सर्टिफिकेट बना के देगा, यानी यही बातों का एक तुम्हें सर्टिफिकेट बना के देगा और उस सर्टिफिकेट को ही बोला जाता है प्रोटेस्ट। तो यहाँ पे यही बोला गया है कि जो प्रूफ ऑफ प्रोटेस्ट होगा, यानी जो प्रोटेस्ट का तुम डॉक्यूमेंट दोगे उसमें जो फैक्ट लिखा होगा डिसऑनर के बारे में, जो तारीख, समय, वजह जो भी लिखा होगा, उसी को जो कोर्ट है सच मान के चलेगा। यानी उसी बात को जो कोर्ट है वो सच मान के चलेगा तब तक जब तक उस बात को कोई झूठ साबित ना कर दे। मतलब क्या है, until such fact is disproved, मतलब जब तक उस बात को कोई रॉन्ग साबित ना कर दे तब तक जो कोर्ट है उसी बात को सच मान के चलेगा। ये है हमारा last point, proof of protest. Okay, तो ये कुछ प्रिजम्पशंस हैं negotiable instrument को लेके कि एज्यूम कर लिया जाएगा, अगर कोई बातें मेंशन नहीं है तो ये बातें कोर्ट एज्यूम कर लेता है, ठीक है। तो अभी इसमें अगर कोई डाउट है तो बोलो।